हे एवरीवन, तो बच्चों आप लोग अक्सर ये चीज़ पूछते हो कि सर हम लोग टेक्निकल में अच्छा नहीं कर पाते, बहुत सारे Technical Exams देते हैं लेकिन रिजल्ट एक्सपेक्टेड नहीं आता। तो इसके पीछे क्या कारण है कि देश में इतने सारे बच्चे हैं जो कि Technical Exams में उतना एट पार परफॉर्म नहीं कर पाते, उतने मार्क्स नहीं ला पाते। बेटा इसका सबसे बड़ा रीजन है ना कि आप लोगों का जो एटीट्यूड है टेक्निकल की तरफ। क्या होता है, देखो आपने सबसे पहले टेक्निकल एजुकेशन अपने कॉलेज में ली। अब कॉलेज का जो एग्जाम फ्रेम हुआ वो कुछ इस तरीके से हुआ कि अगर आप सब्जेक्ट के कॉन्सेप्ट रट के भी चले जाते, डेफिनेशंस, डेरिवेशंस, तो भी आप अच्छा कर सकते थे, राइट। तो आपको आदत हो गई चीजों को क्रैम करने की, आपको आदत हो गई सर हमें इसमें से बता दो कि कितना याद रखना है, हम लोग याद कर लेंगे और एग्जाम दे आएँगे। लेकिन यार ये जो Technical Exams all India level पे होते हैं, भले ही जेई एई लेवल के एग्जाम्स हो, भले ही gate का एग्जाम हो, कहीं ना कहीं कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग तो रिक्वायर्ड होती है। अब आप लोग यार चार साल तीन साल के अंदर इतना कंडीशनड हो चुके हो कि आपका ना पूरी तरह से मन हट चुका है टेक्निकल से। आपको बस ये लगता है जस्ट किसी तरह से इससे ना क्रॉस कर जाएँ, किसी तरह से इसको पार कर जाएँ, हमें ना अच्छे से पढ़ना ना पड़े, हमें इसमें डीप में घुसना ना पड़े। तो कहीं ना कहीं आपका सब्जेक्ट मैटर में ना इंटरेस्ट किल हो चुका है। लेकिन बेटा इस चीज को रेक्टिफाई करने का क्या तरीका है, देखो जब आप अच्छे एजुकेटर्स से पढ़ते हो, चाहे आप हमारे यूट्यूब चैनल पे पढ़ते हो, चाहे आप unacademy पे आके पढ़ते हो, तो आपको ना ये दिखना शुरू होता है कि सब्जेक्ट समझा जा सकता है। मतलब आपका ना एक प्रपोजिशन ये बन चुका है कि आपके बस की ही नहीं है टेक्निकल सब्जेक्ट समझना। लेकिन जब आप देखते हो कि कितना रूट लेवल पे उन चीजों को समझा जा सकता है, एनालाइज किया जा सकता है और they are interesting as well. और इंजीनियरिंग का बेटा सबसे बड़ा फन क्या है ना, you get to understand how things work, how the world around you works. ये चीजें आपको समझ आती हैं। और जब ये चीजें आपको दिखने लगती हैं, जैसे मान लो कि आपने machines पढ़ा, आपको machines की वर्किंग समझ में आई, अब आप मशीन पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के कॉन्सेप्ट को लेके जब आप एक इलेक्ट्रिक व्हीकल को देखते हो, उसकी अंडरस्टैंडिंग को समझते हो, तो आपको समझ आता है कि कैसे सारी डॉट्स कनेक्टेड हैं, और वहाँ से आपका इंटरेस्ट इंजीनियरिंग में जागता है। तो मैं बेटा आपको यही रिकमेंड करूँगा कि पहले तो ना ये फोबिया हटाओ। हर बच्चा इस काबिल है कि वो टेक्निकल सब्जेक्ट सीख सकता है, अपनी टेक्निकल नॉलेज को ग्रो कर सकता है। बस उसे क्या चाहिए, उसे एक अच्छा टीचर चाहिए और एक भरोसा चाहिए, एक यकीन चाहिए कि यार मैं भी ट्राई करूँगा ना, मैं सीख लूँगा। मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ बेटा, किसी बड़े से बड़े सब्जेक्ट का बड़े से बड़ा कॉन्सेप्ट उठा लेना, अगर बेसिक से पढ़ना चालू करोगे आप हर चीज सीख सकते हो और फिर आप Technical Exam में भी अच्छा कर पाओगे। अब बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर हम न्यूमेरिकल बना लेते हैं, थ्योरी सवाल नहीं बना पाते। अभी देखो मेरी क्लास में जितने भी बच्चे मशीन पढ़ रहे हैं ना, जैसे शुरू शुरू के लेक्चर्स थ्योरी होते हैं, वहाँ पे थ्योरी क्वेश्चन ही कराता हूँ, फटाफट एकदम तरीके से आंसर देते हैं। कैसे दे पाते हैं? क्योंकि अब वो कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं, वो रट नहीं रहे हैं, वो लाइन बाय लाइन रट नहीं रहे हैं कि ये होता है वो होता है फलाना होता है, वो चीजों को कनेक्ट कर रहे हैं। ऐसा क्यों होता है ये भी उनको क्लियर है। जैसे डीसी मशीन में आर्मेचर क्यों रोटर पे होता है और सिंक्रोनस में क्यों स्टेटर पे होता है, कहाँ कम्यूटेटर यूज होता है, कहाँ स्लिप रिंग होती है, क्या दोनों में डिफरेंस है, क्यों एक का ही यूज किया जाता है किसी एक पर्टिकुलर जगह पे, ये जब वाई समझ आने लगता है ना तो चीजें दिमाग में बैठने लगती हैं। तो देखो, जब तक टेक्निकल सब्जेक्ट्स को क्रैम करने जाओगे, रटने जाओगे, फॉर्मूले तक करोगे, ना तो कॉन्फिडेंस आएगा ना ही रैंक आएगी। और जब आप चीजों को अंडरस्टैंड करने लगोगे, चीजें आपको लॉजिक लगने लगेंगी। देखो, मैं हमेशा ये मानता हूं, इंजीनियरिंग इज कॉमन सेंस। जब आपको कोई भी कॉन्सेप्ट कॉमन सेंस पे आ जाए ना, अरे हाँ सही तो कह रहे हैं सर, ऐसा ही होना चाहिए, ये तो ऑब्वियस सी बात है। जब ये ऑब्वियस वर्ड आपके मुंह से निकलने लगे, माने कि आपको फील आने लग गया है सब्जेक्ट का। अब जो चीजें आपको आगे अंडरस्टैंड करनी चाहिए, जो चीजें आपको खुद से लॉजिकली डिराइव करनी चाहिए, आप वो डिराइव करने लग गए हो। और ऐसे बच्चे ना बहुत मचा देते हैं इंजीनियरिंग के अंदर। तो ये एटीट्यूड रखोगे तो इंजीनियरिंग के एग्जाम्स भी अच्छे कर पाओगे, इंजीनियरिंग में इंटरेस्ट भी अपना जनरेट कर पाओगे। और स्पेशली ये मेरा मैसेज है कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स के लिए, बेटा अगर कॉलेज के साथ ऐसे करोगे ना तो कॉलेज की एजुकेशन ना तो बोरिंग लगेगी, ना तो इंजीनियरिंग आपको बोरिंग लगेगी, ना तो उससे भागने का मन करेगा। तो ये बात को मेरी ध्यान रखना और अच्छे टीचर्स से पढ़ो, मन लगा के पढ़ो, मेहनत करके पढ़ो, चाहे आप फ्री पढ़ो या पेड पढ़ो, I am not saying that, लेकिन अच्छे से करो चीजों को, जड़ से करो, बहुत मचाओगे। और देखो, अगर किसी भी बच्चे को ये लगता है कि उसे unacademy ज्वाइन करना है तो बेटा आपके पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, अभी 20% डिस्काउंट चल रहा है, तो 20% डिस्काउंट आप ले सकते हो, बाद में रिड्यूस होके 10% हो जाएगा। तो आपको बस क्या करना है, unacademy ज्वाइन करना है यूजिंग कोड ankitese। अगर आप 24 की भी तैयारी करो, घबराओ मत, अभी से आ जाओ, 18 महीने का सब्सक्रिप्शन लो मस्त तरीके से और जड़ से एक एक सब्जेक्ट को क्लियर करते चलो। तो मैं आपसे मिलता हूं बेटा फिर क्लासेस के अंदर। Let's crack it.